तो Sword Immortal के लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने देखा था कि बाईचन लोगों का एंट्रेंस एग्ज़ाम चल रहा था और तब टीचर भी क्लास में आए थे और उन्होंने सभी बच्चों को एग्ज़ाम का रूल बताया था। और हमने पिछले एपिसोड में ये भी देखा था कि लिन बाईचन को क्वेश्चन पेपर मिल जाता है और अब इस एपिसोड में हमें दिखाया जाता है लिन बाईचन जब उन क्वेश्चंस को ध्यान से देखता है तो उसे पता चलता है इन क्वेश्चंस का तो उसने पिछले दिन फोटो खींचा था। और लिन बाईचन अपने फ़ोन में जिस भी चीज़ की फ़ोटो खींचता है या जिस भी चीज़ की वीडियो बनाता है वो उन चीज़ों में एक्सपीरियंस्ड हो जाता है। और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाकर लिन बाईचन क्वेश्चन पेपर को इधर से उधर देखने लगता है और वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है, क्योंकि इस क्वेश्चन पेपर का सभी क्वेश्चन का आंसर उसे आता था। और तब वो बहुत ही जल्द अपने फ़ोन और अपने दिमाग की मदद से उन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स को लिख देता है। और अपना पेपर कंप्लीट करने के बाद बाईचन इधर उधर देखने लगता है और वो देखता है उसके दोस्त अभी भी लिख ही रहे हैं और वो इससे और भी ज़्यादा खुश हो जाता है और एक दबंग की तरह अपने सीट से उठकर बाहर चला जाता है। रुकिए, मैं आपको उसके चलने का स्टाइल दिखा देता हूँ। वैसे दोस्तों, आप लोगों को हमारा लीन कैरेक्टर कैसा लगता है? यार मुझे तो बहुत ही फनी लगता है। तो चलिए अब एक्सप्लेनेशन की ओर आगे बढ़ते हैं। और तब हम देखते हैं लीन अपने क्लास से निकल के जाकर एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। और तब एग्जाम के बाद हम उसी लड़के और जिनियू को एक साथ देखते हैं। जिनियू उस लड़के से पूछती है, आपका एग्जाम कैसा गया? जिस पर वो लड़का कहता है, मेरा एग्जाम तो ठीक गया, शायद मेरे 90% मार्क्स आएंगे। जिस पर वो लड़की कहती है, वाह ये तो बहुत ही अच्छा है। जिस पर वो लड़का कहता है, ऐसा भी हो सकता है कि फुल भी आ सकते हैं। इससे जिनी उससे और भी ज़्यादा इंप्रेस हो जाती है। और तब वो लड़का कहने लगता है, मैं एग्जाम में बायचन के पास ही बैठा था और एग्जाम शुरू होने के बहुत जल्द ही वो अपने सीट से उठकर चला गया था। मुझे तो ऐसा लगता है उसने अपने पेपर में कुछ भी नहीं लिखा होगा, और अगर उसे कुछ भी नहीं आता तो कम से कम वो अपने पूरे आंसर को फिल तो कर सकता था, लेकिन उसने उतना भी नहीं किया। चलो इसमें हमारा क्या, हमारा तो अच्छा ही होने वाला है, वो फेल हो जाएगा और हमें उससे छुटकारा मिल जाएगा। और चलते चलते ये लोग एक जगह आते हैं जहाँ बहुत सारे बच्चे इकट्ठा होते हैं और तब सभी बच्चे वहाँ पे जाकर चेक करते हैं कि वो लोग एग्जाम में पास हुए हैं या नहीं। और तब वो जाकर चेक करता है तो वो भी इस एंट्रेंस एग्जाम में पास हो चुका था। और तब बच्चे पीछे से कहने लगते हैं, अरे ये तो वो है, ये कैसे फेल हो सकता है। और तब जब वो चलते हुए उन लड़कों की तरफ आ रहा होता है तो एक लड़का कहता है, वो आप तो ऑसम है। जिस पर वो कहता है, अरे नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे तो सिर्फ 81 मार्क्स ही मिले हैं, लेकिन कोई बात नहीं, ये भी ठीक ही है और तुम लोग भी अच्छे से मेहनत करना, मुझे उम्मीद है तुम लोग भी अच्छा कर सकते हो। और तभी जिनियू भी वू के पास आती है और कहती है, वो आप तो सच में औसम है, आपने तो लगभग फुल मार्क्स के करीब स्कोर कर ही लिया है। और तभी कुछ बच्चे कहने लगते हैं, अरे वो कौन है जो हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाया है। यह सुनकर सही बच्चे बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाते हैं और तब उन्हें पता चलता है हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाने वाला कोई और नहीं बल्कि लिन बाचन है। और तब सभी बच्चे यही कहने लगते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है। और वो भी कहने लगता है, शायद बाचन ने चीटिंग की होगी, क्योंकि वो तो इतना नालायक था, ना कुछ पढ़ने जानता था ना कुछ पढ़ता था, आखिर उसने इतना अच्छा मार्क्स कैसे स्कोर कर लिया, वो भी हंड्रेड परसेंट। और अब सब जगह लिन बाचन के ही चर्चे चल रहे थे। और तब हम लोग क्लास में जूनियर टीचर्स की तरफ देखते हैं जो कि पेपर चेक कर रहे थे, और वो लोग लिन के पेपर को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान थे, क्योंकि उन लोगों के स्कूल में ये पहला बार था जिसने पूरा स्कोर किया था। उससे भी अजीब बात ये थी कि वो लड़का कोई और नहीं बल्कि लिन बाचन है, जो कि कभी भी पढ़ने में मन नहीं लगाता था। और तभी यहाँ उन लोगों के हेड टीचर आते हैं जो इन सभी से कहते हैं, तुम लोगों को क्या हुआ, तुम लोगों का मुंह इतना लटका हुआ क्यों है? जिस पर वो लोग बताते हैं, एक लड़के ने पूरा फुल मार्क्स स्कोर किया है। जिस पर हेड टीचर कहते हैं, कौन है वो लड़का, क्या वो वो है? वो लड़का तो पढ़ने में बहुत ही अच्छा है, शायद वो स्कोर कर भी सकता है, इसमें क्या बात है? जिस पर वो लोग कहते हैं, नहीं वो लड़का वो नहीं बल्कि लिन बाइचन है। और यह सुनकर टीचर बहुत ही ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। वो कहते हैं, क्या लिन? और ये सीन यही कट हो जाता है। और तब हम बाहर में लिन बाइचन की तरफ देखते हैं जिसे कि सही बच्चों ने घेर लिया था और वो उससे क्वेश्चन कर रहा था। वो कह रहा था, लिन बाइचन हमें सच सच बताओ तुमने एग्जाम में फुल मार्क्स कैसे स्कोर किया, क्योंकि इस एंट्रेंस एग्जाम में इस कॉलेज के किसी भी बच्चे ने फुल मार्क्स स्कोर नहीं किया है, तो तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जबकि तुम आज तक के किसी भी एग्जाम में सही से हाफ मार्क्स भी नहीं ला पाते हो और ना ही आज तक हमने तुम्हें कभी पढ़ते हुए देखा है और इतना सख्त पहरा था और हमारे आसपास एक बैरियर भी बनाया गया था, फिर भी तुमने उस सिस्टम को कैसे चीट कर लिया और तुम चीटिंग कैसे कर पाए? अब हमें जल्दी जल्दी बता दो तुमने ऐसा कैसे किया। जिस पर बाइचन उसका हाथ हटाकर अपना हाथ उसके कंधे में रखता है और उससे कहता है, अपना हाथ अपने पास रखो, नहीं तो मैं टीचर को कंप्लेन कर दूंगा कि मेरे ज़्यादा मार्क्स लाने पर तुम मुझे बुली कर रहे हो। और तब लिन बाइचन अपना तारीफ करने लगता है और वो वू फैंग से कहता है, टेस्ट तो इतना आसान था, शायद तुमने सही से पढ़ा नहीं होगा। और यह सुनकर वू को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है और वो लिन बाइचन से लड़ने के लिए रेडी हो जाता है, लेकिन उसके क्लासमेट्स पीछे से उसे रोक लेते हैं और कहते हैं, वो आपको इससे लड़ने की कोई जरूरत नहीं है। और तब वो सभी बच्चों को कहने लगता है, ये तो एक बुली है, ये सभी बच्चों का मजाक उड़ाते रहता है, आखिर ये फुल मार्क्स कैसे ला सकता है, इसने जरूर ही किसी तरह चीटिंग की होगी और हम इसका कंप्लेन टीचर से करेंगे और सब कुछ रिचेक करने कहेंगे। और यह सुनकर लिन बाइचन उसे कहता है, तुम्हें क्या लगता है क्या हमेशा तुम सबसे ज्यादा नंबर ला सकते हो और मैंने तुमसे ज्यादा नंबर लेके आ गया इसलिए तुम्हें मुझसे जलन हो रही है। और यह सुनकर वू को और भी ज्यादा गुस्सा आता है और वो लिन बाइचन का कॉलर पकड़ लेता है और उसे मारने के लिए रेडी हो जाता है और लिन बाइचन हंस रहा होता है। और इसी सीन के साथ हमारा ये एपिसोड यही खत्म हो जाता है। तो ओके बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।